नमस्कार, सबसे बड़ा सवाल देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी को चुनौती देने वाली याचिका को कल Delhi High Court ने खारिज कर दिया। अपने फैसले में कोर्ट ने कहा कि ईडी के तरफ से एकत्र की गई सामग्री से पता चलता है कि अरविंद केजरीवाल ने साजिश रची थी। वहीं हाईकोर्ट के फैसले के बाद रात भर आम आदमी पार्टी के अंदर बैठक चली, क्योंकि जिस तरह से कोर्ट का फैसला सामने आया है उसके बाद कहा जा रहा है कि केजरीवाल अब कम से कम दो साल से पहले जेल से बाहर नहीं आने वाले हैं। पार्टी के तरफ से रात भर चली मीटिंग में अब मुख्यमंत्री के नाम पर चर्चा तेज हो गई है कि केजरीवाल के बाद कौन संभालेगा दिल्ली का कमान। ऐसे में कई तरह के सवाल उठ रहे हैं। इसी पर चर्चा करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो मौजूद है capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
क्या चल रहा है? रात भर मीटिंग चली, अब कौन संभालेगा?
देखिए, जो हाईकोर्ट की तरफ से कल झटका, झटका नहीं तो आम आदमी पार्टी के ऊपर जो है सुनामी का असर आ गया है। आपके सारे दावे चकनाचूर, केस फर्जी है, कोर्ट ने कहा केस फर्जी नहीं है, ईडी के पास सॉलिड प्रूफ है। आपने कहा केजरीवाल को तंग किया जा रहा है, कोर्ट ने कहा नहीं, केजरीवाल के खिलाफ इतने सबूत हैं जिससे यह साफ-साफ प्रतीत हो रहा है कि ये जो घोटाले का पैसा आने की कॉन्स्पिरेसी, उसको कैसे दर के उसको ठिकाने लगाया जाए, कैसे खर्च किया जाए, उसकी प्लानिंग और कैसे इसे छिपाया जाए, कंसीलमेंट, इस सब के पीछे केजरीवाल है। और केजरीवाल ने ये जो काम किया है कुछ पर्सनल कैपेसिटी में और कुछ मुख्यमंत्री के रूप में। अब आप ये समझिए, बचने तक का रास्ता नहीं दिया गया। आपने कहा कि चुनाव प्रचार से रोकने के लिए मोदी ने जेल में डाला है। कोर्ट ने अपने आदेश में लिखा कि जब इतना ब्रह्म ज्ञान आपको था कि चुनाव होने वाले हैं तो अक्टूबर में जो पहला समन गया उसी समय चले गए होते। ये तो प्रॉब्लम आप अपनी तरफ से लेकर के आए हैं। आम आदमी पार्टी की तरफ से कहा जा रहा था कि देखिए घोटाला तो हुआ, लेकिन मनी ट्रेल जो है वो बीजेपी के पास पहुंच रहा है। रेड्डी से पैसे लिए पचपन करोड़ रुपए। कोर्ट ने कहा कि ये जो मसला है बॉन्ड का, इलेक्टोरल बॉन्ड का, इस केस से कोई लेना देना ही नहीं है। हम कुछ और बात कर रहे हैं, आप कुछ और बातें कर रहे हैं। आपने कहा कि कोई साक्ष्य मिला नहीं, कोई पैसा मिला नहीं।
ये सिर्फ गवाहों के बयान के ऊपर जो है आपने केजरीवाल को फंसाने का काम किया है। Delhi High Court ने कहा कि जब आप ये बात कहते हो तो आप कोर्ट के ऊपर अविश्वास जताते हो। मतलब, मतलब ये हुआ कि ये जो पूरे बयान दिए गए वो 164 के तहत दिए गए मजिस्ट्रेट के सामने, और अगर आप उन बयानों को ऑथेंटिसिटी पे सवाल खड़े करते हो तो आप जज और कोर्ट की भी अवहेलना कर रहे हो।
हम्म।
तो ऐसा कोई आर्गुमेंट अब तो बचा नहीं जो केजरीवाल अब तक दे रहे थे, जिसके ऊपर Delhi High Court ने साफ-साफ अपनी चीजें नहीं बता दी। अब चेहरा उतरा हुआ था कल, चेहरा उतरा हुआ था आम आदमी पार्टी के लोगों का। क्यों? क्योंकि अगर ये हाईकोर्ट के जजमेंट में लिखा हुआ है, बयान नहीं, जजमेंट में लिखा हुआ है, तो सुप्रीम कोर्ट से भी राहत नहीं मिलेगी। दो साल के लिए आप तो नप जाएंगे, तो दो साल से सरकार तो नहीं चलेगी। क्यों? उसका कारण बता देता हूं। अभी दिल्ली के जो एलजी हैं सक्सेना साहब, उन्होंने चिट्ठी लिखी है, कल ही चिट्ठी लिख दी कि ये सरकार ढंग से नहीं चल रही है, मीटिंग्स बुलाते हैं, मंत्री आते नहीं हैं।
जी।
मंत्री क्यों नहीं जा रहे भाई? मुख्यमंत्री नहीं है, बाकी मंत्री तो हैं, उनको आना चाहिए। तो इसका मतलब है कि केजरीवाल से इस्तीफा कैसे लिया जाए उसके लिए रास्ता आम आदमी पार्टी के अंदर ही बनाया जा रहा है। एक काम किया जा सकता था कि आप किसी को डिप्टी सीएम बना देते, आप ये कहते कि जब तक मैं जेल में हूं ये आदमी मुख्यमंत्री का रोल करेगा, आपने वो भी नहीं किया। अब जिस तरीके से सौरभ भारद्वाज, आतिशी मार्लेना को बाहर किया गया और चार लोग कैसे जगह जगह जाकर के हम वोट मांगेंगे उसका प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, तो इसका मतलब तो गुटबंदी तो हो गई।
हम्म।
क्या क्या है चार गुट, ये भी समझ लीजिए। एक, अरविंद केजरीवाल जो अपनी पत्नी को बनाना चाहता है, उसको किसी के ऊपर कोई भरोसा नहीं है। नंबर दो, संजय सिंह जो एक बड़े चैलेंजर बनकर के आए हैं। नंबर तीन, गोपाल राय जो अपने आप को संजय सिंह से भी सीनियर खुद को मानते हैं, क्योंकि आंदोलन में वो केजरीवाल के साथ संजय सिंह से पहले से वहां पे मौजूद थे। संजय सिंह तो पहली बार में मंत्री नहीं बने भाई, वो राज्यसभा उनको भेजा गया, बाद में भेजा गया।
अब दिक्कत चौथी ये है कि दो लोग और बाहर हैं इस पावर स्ट्रगल से, जो पर्दे के पीछे से खेल कर रहे हैं। एक स्वाति मालीवाल और दूसरा चड्डा।
हम्म।
ये दोनों गैंगअप हुए हैं। स्वाति मालीवाल तो हर चीज में आगे रहती थी, लेकिन जैसा सुनीता केजरीवाल को आगे किया गया, बिल्कुल पूरे सीन से ही गायब है स्वाति मालीवाल।
एकदम से साइलेंट हो गई।
साइलेंट नहीं, वो बिल, वो आएंगी ही नहीं, पर्दे के पीछे से खेल चल रहा है। तो कई सारी चीजें एक साथ इंटरमिंगल हो रही है। भाई क्यों नहीं साहब स्वाति मालीवाल नजर आ रही है? तो आम आदमी पार्टी वाले बेहतर बता सकते हैं, है ना। तो ये चार अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग तरीके से मीटिंग्स हो रही है। संजय सिंह पार्टी को एक साथ रख सकते हैं, काडर को एक साथ रखते हैं, ये उनकी, उनके हिसाब से सही जा रहा है। ज्यादातर ये जो बासठ विधायक हैं उसमें पच्चीस के आसपास विधायक ऐसे हैं जो गोपाल राय के साथ हैं।
हम्म।
केजरीवाल चाहते हैं कि पत्नी बन जाए, और ये बाकी के जो मोहरे हैं वो ये चाह रहे हैं कि इन सबको कैसे साइडलाइन करके एक नए तरीके से संगठन को खड़ा किया जाए और नया चेहरा जो है मुख्यमंत्री के रूप में लाया जाए। क्योंकि अगर संजय सिंह बन गया तो वो अपनी मनमानी करेगा, गोपाल राय अगर चीफ मिनिस्टर बन गए तो इन सब की छुट्टी कर देगा, वो अलग मंत्रिमंडल बनाएगा अपने मन से। क्यों? इन लोगों से पटता ही नहीं है। अगर भाभी जी बन जाती है, सुनीता केजरीवाल बन जाती है, तो इसका मतलब है कि जैसे पंजाब में सरकार चल रहा था रिमोट कंट्रोल से, तो जेल से रिमोट कंट्रोल से चलेगा। तो आप ये देखिए कि किस तरह की मुसीबत में केजरीवाल की पार्टी आ गई है। इसलिए मैं कहता हूं राजनीति बहुत ही क्रूर व्यवसाय है।
लेकिन केजरीवाल तो भरपूर कोशिश करेंगे कि पत्नी ही बने सी।
देखिए वो बन तो वो तो क-, कोशिश करेंगे, लेकिन दिक्कत तो ये है कि यहां पे उनके साथ, क्योंकि अब वो दो साल बाहर नहीं आएंगे, यहां सिचुएशन इसलिए ये बड़ा नाजुक हो रहा है कि ये लोकसभा चुनाव कोई प्रचार उचार में इंटरेस्टेड नहीं है, हार जाए हार जाए, कोई कौन है ये भारती, सोमनाथ भारती, वो सबका कोई काउंटिंग नहीं है, सब हार जाए कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म।
दिल्ली में जो लोग हैं उनकी चिंता एक साल के बाद होने वाली विधानसभा चुनाव है। अब ये विधानसभा चुनाव में क्या करेंगे ये लोग? अगर वो जेल में रहा तो फिर यहां विधायक कौन चुना, चुना जाएगा, किसको फिर से टिकट दिया जाएगा, किसकी किसकी टिकट कटेगी। इसीलिए तो ये सारा गेम प्लान हो रहा है। अगर ये होता कि भाई दो महीने में छूट जाएगा, सबूत कमजोर है, या कोर्ट की तरफ से इस तरह का फैसला आ जाता कि भाई चलो कोई बात नहीं है, अब यहाँ पे हुआ है सुप्रीम कोर्ट में हो जाएगा, एक महीने के बाद बेल मिल जाएगा। यहाँ तो सीधे सीधे इस तरह से लिख दिया गया है कि इसका बाहर निकलना बड़ा मुश्किल है। तो ये जो दिल्ली विधानसभा का चुनाव एक साल के बाद जो होगा, तब क्या करेंगे, तब कैसे क्या होगा? और उसी लिए ये सारे जो अलग-अलग जो ग्रुप्स जो बने हुए हैं वो इस मौके का फायदा उठाना चाह रहे हैं। कोई नेतागिरी का चस्का तो सबको लगा है, है? कौन नहीं चाहेगा कि भाई ठीक है हम संजय सिंह जो है वो बन जाए। देखिए संजय सिंह कितना स्मार्ट जाकर पैर छू छूता है, है? और जहां तक मुझे मालूम है संजय सिंह की आयु जो है वो केजरीवाल से ज़्यादा है, उम्र में गोपाल राय भी ज़्यादा है और संजय सिंह भी ज़्यादा है, लेकिन पैर ऐसे छू रहा कि जैसे कोई बहुत बुजुर्ग महिला को जो है वो जाकर के पैर छू रहा।
हम्म।
मनीष सिसोदिया के भी पत्नी को पैर छू दिया। तो ये अपने राजनीति को में खुद को कि भाई सबका आशीर्वाद हमारे साथ है, लेकिन सत्ता और कंट्रोल जो है हमारे पास है।
हम्म।
तो अभी देखते जाइए, अभी बहुत बड़ा बड़ा खेल होने वाला है। एक दो दिन के अंदर सुप्रीम कोर्ट में भी कुछ डेट वेट का पता चल जाएगा कि क्या हो रहा है, नहीं हो रहा है।
हम्म।
सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया नहीं कि पार्टी टूटी।
बहुत बहुत धन्यवाद सर तमाम जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
तो केजरीवाल को हाई कोर्ट से मिले झटके के बाद अब आम आदमी पार्टी ने नए सीएम बनाने की तैयारी शुरू कर दी है। वहीं तिहाड़ में केजरीवाल रात भर टेंशन से सो नहीं पा रहे, क्योंकि चारों तरफ से घिरने के बाद अब कोई उम्मीद नजर नहीं आ रही है। सबसे बड़ा सवाल भी आज के लिए इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे वीडियो पर कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको हमारी खबर कैसी लगी। धन्यवाद।